तो सभी आंगनबाड़ी जो है बच्चा का KYC कैसे करें, तो सबसे पहले सभी आंगनबाड़ी सेविका ध्यान से देख सकते हैं कि अभी आप लोग को न्यू अपडेट में आई है, जो कि आप लोग देख सकते हैं कंप्लीट E KYC, यानी कि आप लोग को यहाँ पे कंप्लीट E KYC लिखा हुआ है। इस पर क्लिक करके आप लोग को कंप्लीट E KYC करनी है, क्योंकि आप अब आप लोग को सभी बच्चा को जो है E KYC करना ज़रूरी है, क्योंकि आप लोग ने जो है मोबाइल नंबर वेरीफाई कर लिए होंगे। अब आप लोग KYC करेंगे तो बच्चे का KYC कैसे करेंगे और ये ऑप्शन कहाँ से आएगी। सबसे पहले देखिए कि हम लोग यहाँ से बैक हो जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि बैक हो गए हैं। इस तरह से जो है आप लोग समझ रहे होंगे कि आप लोग का Poshan Tracker खुलता है तो ये मेन पेज है, ठीक है, ये मेन पेज हो गई। यहाँ पे आप लोग सबसे नीचे आएंगे तो ये आप लोग देखेंगे तो ये फाइल जो होगी वो एक्शन सेंटर होगी, इसका नाम जो है एक्शन सेंटर। उसके बाद यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो एक फाइल दिया गया है जो कि आप लोग को जो है दिया गया है बेनिफिशरी E KYC. तो सभी आंगनबाड़ी सेविका बच्चा का E KYC करने के लिए आप लोग ये ऑप्शन में क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे आप लोग देखेंगे कि इस तरह से पेज खुलेगी, जितना भी बच्चा है आप लोग को यहाँ पे दिखेगी, ठीक है। जितना बच्चा आपको होगा वो दिखेगी, और जिसका अगर आप लोग ने KYC कर दिए होंगे तो इसमें से जो है हट जाएगी। तो जैसे कि आप लोग देख लीजिए कि यहाँ पे जो भी बच्चा है आप लोग को दिख रही होगी। यहाँ पे जो है आधार वेरिफिकेशन हुआ है, जो कि आप लोग यहाँ पे डबल टिक आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। ये आधार KYC कंप्लीट है। अब आप लोग को जो है यहाँ पे E KYC करनी है। जैसे कि E KYC कंप्लीट करने के लिए आप लोग को इस पर क्लिक कर लेनी होगी। जैसे कि हम लोग यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। जैसे क्लिक करेंगे तो आप लोग जो है कंफर्म एंड प्रोसीड पे मारेंगे, यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। जैसे ही कंफर्म एंड प्रोसीड पे मारेंगे तो इस तरह जो है आप लोग को खुलेगी। यहाँ पे कुछ समय वेट करेंगे तो इस तरह से जो है आप लोग को फाइल खुल के आ जाएगी। यहाँ पे क्या है कि आप लोग को इंटर आधार नंबर दर्ज करनी है, जो कि वो आप लोग देख रहे होंगे कि उनका माँ का आधार से आपने वेरीफाई किया होगा, तो यहाँ पे माँ का आधार नंबर जो है आप लोग को वेरीफाई करनी है। अगर पिता का आधार से आप लोग ने वेरीफाई किए होंगे तो इनका पिता का जो है आधार डाल के आप लोग वेरीफाई करेंगे। ये क्या है आप लोग समझिए। सबसे पहले ये देखिए कि अभी आप लोग को जो है जितना बच्चा है उसका जो है आप लोग को आधार से जो है डिजी लॉकर अकाउंट जो है बनाई जा रही है। सबसे पहले देखिए कि यहाँ पे जो है हम लोग आधार नंबर दर्ज करते हैं, जो कि इस प्रकार है। तो यहाँ पे हमने आधार नंबर दर्ज किया और यहाँ से हम लोग क्या करते हैं कि कैप्चर भी दर्ज कर लेते हैं, जो कि इस तरह से जो है हम लोग दर्ज करेंगे और फिर से हम लोग आगे बढ़ेंगे और आप लोग ठीक इसी तरह से जो है करिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग दर्ज कर लेते हैं और उसके बाद यहाँ से जो है हम लोग नेक्स्ट मारते हैं, ठीक है। जैसे ही नेक्स्ट मारेंगे तो इस तरह से जो है आप लोग को मैसेज जाएगी आप लोग के फ़ोन पे, जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि आप लोग को जो है फटाक से जो है मोबाइल नंबर पे जो है OTP जाएगी, जो कि आप लोग को छः अंकों की होगी। यहाँ पे आप लोग जो है लास्ट का मोबाइल नंबर भी दिखाया जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं और डालते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे OTP आ गई।
यहाँ पे हमने दर्ज किया, यहाँ से आप लोग देखना चाहते हैं, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से जो है आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आप लोग कंटिन्यू पे मारेंगे, यहाँ पे जैसे ही कंटिन्यू पे मारेंगे तो इस तरह से जो है आप लोग को फाइल खुल के आएगी, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं और हम लोग कुछ समय वेट करेंगे, अगर इस तरह का आप लोग को जो है लेट होती है तो यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे क्या है कि आप लोग को इस तरह से पेज खुलेगी, यहाँ से आप लोग देख रहे होंगे कि प्रोफाइल प्रो, जो है प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन है। अगर आप लोग यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आप लोग को जो है यहाँ पे क्लिक नहीं होगा, यहाँ पे पिक्चर है इस पर क्लिक करेंगे तो नहीं होगा। यहाँ पे एडिट पे आप लोग आ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो है आप लोग एडिट डेट आप दर्ज कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे दर्ज नहीं करनी है। आगे बढ़ेंगे और आगे जो है हम लोग बढ़ेंगे, जैसे कि आप लोग को जो है अलाउ करनी है, जो कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अलाउ के लिए दिया गया है। इस अलाउ पे क्लिक करेंगे, आगे बढ़ेंगे। जैसे कि यहाँ पे देखिए कि आप लोग जैसे ही इस पे क्लिक कर लेंगे तो आप लोग को जो है E K Y C request submit successful हो जाएगी। तो इस तरह से जो है आप लोग E KYC कर सकते हैं।